हेलो बच्चों, आज मैं आपको क्लास टेंथ जिसका सब्जेक्ट है मैथमेटिक्स, इसकी assessment worksheet 13 कराऊंगी, जिसकी डेट है मेरे पास 29 January 2022। तो आज की वर्कशीट में फिर वही 20 मार्क्स की वर्कशीट आई है, लेकिन टोटल 10 क्वेश्चंस नहीं है। तो पहले एक बार वर्कशीट देख लेते हैं कितने क्वेश्चंस आए हैं। केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चंस आपके पास 3 क्वेश्चंस है, टू टू मार्क्स ईच है। क्वेश्चन नंबर 4, 5 और क्वेश्चन नंबर 6 जो है, क्वेश्चन नंबर 4 और 5 जो है वो आपका कितना है, 3 मार्क्स के 2 क्वेश्चन है। उसके बाद 4 मार्क्स के भी आपके पास 2 क्वेश्चन है। तो टोटल आपके पास आज सिर्फ 7 क्वेश्चन है, पर वर्कशीट है आपकी 20 मार्क्स की, ठीक है। तो 1 मार्क के क्वेश्चन इसमें नहीं है आज। चलिए स्टार्ट करते हैं केस स्टडी से। यहाँ लिखा है Zarina prepared a dish for the party. She invited few of her friend to the party. She kept the dish in a semicircular bowl of the of diameter 30 centimeter. She served the dish to her friends in cylindrical cups of height 4 centimeter and diameter 15 centimeter. The whole dish was divided equally between her and her friends. There was no left out of the dish. देखो यहाँ पर एक गर्ल है, उसने एक डिश बनाई पार्टी के लिए, मतलब कि कोई भी खाने की चीज़ बनाई, उसने अपने कुछ फ्रेंड्स को इनवाइट किया था। अब उसने क्या किया, वो जो डिश है ना एक सेमी सर्कुलर बाउल में डाल दी है इसमें, जिसका डायमीटर आपको दे रखा है। अब उसने इसमें से क्या किया, इसमें तो वो सर्व नहीं करेगी अपने फ्रेंड्स को, है ना, तो इसमें से उसने क्या किया, जो अपने फ्रेंड्स को सर्व किया ना, तो उसमें सिलेंड्रिकल कप में डाल के दिया, इनमें डाल के दिया, जिसकी हाइट और डायमीटर आपको दे रखी है। अब उसने क्या किया, जो ये डिश बनी थी ना, इस बाउल के अंदर जो भी सामान था वो उसने इक्वली डाला उन कप्स के अंदर। आपको ये आ, आप कोई भी जो सामान था ना वो बिल्कुल भी बचा नहीं इस डिश के अंदर, जो भी उसने खाने की चीज़ बनाई थी पूरा का पूरा इन सिलेंड्रिकल कप्स में आ गया है, ठीक है। फर्स्ट पार्ट में आपको ये बताना, how many cylindrical cups get filled by the dish in semi circular bowl. तो बताओ कितने कप भरे होंगे इस डिश से, जो भी चीज़ उसने खाने की बनाई थी उससे कितने कप भर गए होंगे वो आपको बताना है। तो एक चीज़ आप यहाँ देखिए, जितनी इस सेमी सर्कुलर बाउल की वॉल्यूम होगी उसी हिसाब से उसने सिलेंड्रिकल कप्स भरे होंगे, है ना। तो मैं ये कह सकती हूँ यहाँ पर, सबसे पहली बात अगर हम यहाँ पर बाउल की डायमेंशंस लिख दें तो जो बाउल है उसमें हमारे पास अगर हम आर देखें तो वो 15 सेंटीमीटर का है, ठीक है। और जो कप है उसमें अगर हम देखें तो एच हमारे पास 4 सेंटीमीटर का है और जो आर है वो हमारे पास कितना है यहाँ पर 15 बाय 2 सेंटीमीटर का है। क्योंकि आपको यहाँ पर जो है ये डायमीटर 15 दे रखा था तो मैंने 15 बाय 2 कर दिया। क्लियर है यहाँ तक। अब देखो जो वॉल्यूम ऑफ आपके पास सेमी सर्कुलर बाउल है वो किसके बराबर होगी, वो बराबर होगी जितने भी वो सिलेंड्रिकल कप भरे होंगे उनके बराबर। तो वो मैंने ले लिया volume of X cylindrical cup. मैंने माना कि कितने कप भरे होंगे, एक्स सिलेंड्रिकल कप्स भरे होंगे।
ठीक है, तो सेमी सर्कुलर बाउल आप देख रहे हो हेमिस्फीयर की शेप का है, तो उसकी वॉल्यूम होती है two by three pi r cube. और यहाँ पर एक्स इंटू सिलेंड्रिकल कप, तो सिलेंडर की वॉल्यूम होती है पाई आर स्क्वायर एच। क्लियर है? तो पाई से पाई मैंने यहाँ पर कट कर दिया, ठीक है। टू बाई थ्री ऐसी है, आर की जगह तीन बार फिफ्टीन लिखा, याद रखिएगा बाउल की डायमेंशन बाउल में लिखिएगा और कप की डायमेंशन कप में लिखिएगा। यहाँ पर एच है आपके पास फिफ्टीन बाई टू और fifteen by R fifteen by two, H है फोर, ठीक है। यहाँ तक इसको इससे कट किया टू पे, इसको इससे कट कर दिया, इस फिफ्टीन से ये फिफ्टीन कट हो गया, इस फिफ्टीन से ये फिफ्टीन कट हो गया। अब इस इस थ्री से ये फिफ्टीन कट हो गया, तो x बराबर कितना आ गया टू इंटू में फाइव, तो x कितना आ गया टेन। इसका मतलब टोटल टेन कप्स भरे होंगे सिलेंड्रिकल कप। तो रिक्वायर्ड नंबर ऑफ कप कितने आ गए, वो आपके पास आ गए टेन। क्लियर? सेकेंड है आपके पास find the ratio of curved surface area of the bowl to the cup. आपको रेशियो निकालनी है सी एस से किसका, कप का और बाउल का, उसकी रेशियो निकालनी है। तो कैसे निकालेंगे यहाँ पर, तो रिक्वायर्ड रेशियो यहाँ लिख देते हैं पहले हम, सिर्फ फॉर्मूला लगाना है और कुछ नहीं करना, देन सॉल्व करना है। तो C S A of bowl divided by C S A of cup, ठीक है ना। अब बाउल था हेमिस्फीयर की शेप का, उसका सी एस ए क्या होता है आपके पास two pi r square. Cup था सिलेंडर शेप का, उसका क्या होता है two pi r h. Two से टू कट गया, पाई से पाई कट गया, आर स्क्वायर मतलब फिफ्टीन इंटू फिफ्टीन, बड़े वाला आर क्या था फिफ्टीन बाई टू और एच कितना था फोर था, तो फिफ्टीन बाई टू इंटू में फोर, इसको इससे कट किया टू आ गया, इस फिफ्टीन को इस फिफ्टीन से कट कर दिया तो फिफ्टीन बाई टू, तो रेशो कितनी आ गई फिफ्टीन रेशो टू आ गई। क्लियर? क्वेश्चन नंबर थ्री आप पे, if the volume remain the same and diameter is increase to twenty centimetre of cylindrical cup, at what height the cup can be filled. अब कह रहे हैं जो वॉल्यूम है ना वो तो सेम ही है, मतलब कि जो इसकी वॉल्यूम थी वो तो सेम ही रहेगी बाउल की, जो सिलेंड्रिकल कप था ना उसकी डायमीटर जो है वो इंक्रीज होके ट्वेंटी हो गई, पहले फिफ्टीन थी अब ट्वेंटी हो गई है। तो बताओ कि अब what height the cup can be filled, तो कप कितने तक भरेगा, कितनी हाइट तक फिल हो जाएगा। तो इस बार हाइट आपको निकालनी है, ठीक है। तो कैसे निकालेंगे हम यहाँ पर, क्वेश्चन नंबर थ्री अगर हम देखें तो volume of semi circular bowl जो था हमारे पास वो किसके बराबर होगा, volume of ten cylindrical cup, क्योंकि अभी हमने ऊपर निकाले कितने कप फिल हुए थे, टेन फिल हुए थे ना, तो टेन सिलेंड्रिकल कप, ठीक है। अब इसकी वॉल्यूम तो वही रहेगी two by three pi r cube, यहाँ पर आ जाएगा टेन इंटू में पाई आर स्क्वायर और एच आ जाएगा, ठीक है ना। एच इस बार आपको निकालना है, तो टू बाई थ्री पाई को पाई से कट कर दिया, आर यहाँ पर था फिफ्टीन, तो fifteen into fifteen into fifteen हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा टेन इंटू आर, देखो चेंज हो जाएगा। अब डायमीटर आपके पास ट्वेंटी है तो आर हो जाएगा ट्वेंटी बाई टू इंटू में ट्वेंटी बाई टू, और एच आपको निकालना है, इसको इससे कट किया टेन, इसको इससे कट किया टेन, तो एच कितना आ जाएगा two by three into fifteen into fifteen into fifteen. अब देखो यहाँ पर ये तीन बार जो टेन है मल्टीप्लाई किया है, इधर आके तीनों वो क्या हो जाएंगे डिवाइड के हो जाएंगे।
ठीक है ना यहाँ तक। अब इस थ्री को इससे कट किया, फाइव इस फाइव को इससे कट किया, टू इस टू को इससे कट कर दिया, तो एच कितना आ गया, fifteen into fifteen divided by hundred आ गया। तो एच आ जाएगा टू टू फाइव अपॉन में हंड्रेड, इसका मतलब कितना आ जाएगा टू पॉइंट टू फाइव। यूनिट यहाँ से देखो आप मीटर सेंटीमीटर, तो सेंटीमीटर है ये आपका answer. Clear question number three, case study complete. चलिए नेक्स्ट करते हैं। यहाँ कह रहे हैं on the occasion of a Republic Day the national flag is hoisted on the top of ten metre high school building. The length of the flag pole is 7.32 meter. The angle of elevation of the top of the school building from the point on ground is 30 degree. Find the angle of elevation of the top of the flag from the same point on the ground. देखो यहाँ पर फिगर आपको बना के दिए, ये वाला एंगल आपको दे रखा है, ये थीटा, मैंने यहाँ थीटा मान लिया, ये आपको निकालना है। वो क्या कह रहे हैं, स्कूल बिल्डिंग से आपने क्या किया, एक फ्लैग को होस्ट किया है, तो ये फ्लैग की वो दे रखी है हाइट, और स्कूल बिल्डिंग भी आपको यहाँ पर कितनी दे रखी है, टेन दे रखी है, ये आपको टेन मीटर दे रखी है। ठीक है, आपसे क्या कह रहे हैं कि जो एंगल ऑफ एलिवेशन बन रहा है ना, कौन सा angle of elevation, top of the flag से इस ग्राउंड के पॉइंट तक जो बनना है, ये वाला एंगल ऑफ एलिवेशन, ये आपको फाइंड करना है। ठीक है, तो इसको फाइंड कैसे करेंगे हम यहाँ पर, तो अगर मैं इस फिगर को यहाँ पर ड्रॉ कर लूँ क्वेश्चन नंबर फोर को, ठीक है, यहाँ पर ये वो है फ्लैग है यहाँ पर, ठीक है ना, तो सी मान के इसको यहाँ पर बना देते हैं और यहाँ पर ए और बी मान लेते हैं, यहाँ पर डी मान लेते हैं। ये मुझे टेन मीटर दे रखी है, ये फ्लैग से मुझे कितनी दे रखी थी, बिल्डिंग से फ्लैग तक की दूरी सेवन पॉइंट थ्री टू मीटर थी। ये थीटा मुझे पूरा निकालना है, ये अंदर वाला मुझे थर्टी डिग्री दे रखा है। क्लियर है। अब आप देखो आपको फाइंड क्या करना है, फाइंड आपको यहाँ पर करना है थीटा। सबसे पहली बात, आप इस छोटे वाले ट्रायंगल में आ जाओ ए बी सी में, इन ट्रायंगल ए बी सी अगर मैं टेन थीटा लगाती हूँ तो वो होता है मेरा पी अपॉन बी। आपको पता है ना, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, इसको हमेशा याद रखना जब भी ट्रिग्नोमेट्री का कंसेप्ट आए। ठीक है, तो यहाँ पर टेन थर्टी लिख दिया मैंने। अब पी मेरे पास कितना है, देखो छोटे वाला ट्रायंगल देखना सी, वो है बी सी, अब बी कितना है मेरा ए बी है, तो टेन थर्टी वन अपॉन में रूट थ्री, बी सी कितना है मेरे पास टेन, ए बी कितना मेरे पास ए बी, क्योंकि वो मुझे नहीं पता तो मैंने ए बी लिख दिया। यहाँ से मेरा ए बी निकल गया टेन रूट थ्री सेंटीमीटर, मीटर में है ना इन्फॉर्मेशन, तो यहाँ मीटर आ गया, ए बी आ गया। अब आप बड़े वाले ट्रायंगल की बात करो ए डी ए बी डी की, जिसमें थीटा मुझे निकालना है, तो मैंने यहाँ पर बात की इन ट्रायंगल ए बी डी, फिर दोबारा इसमें मैंने अपना टेन थीटा लगाया, वो होता है मेरा पी अपॉन बी। इस बार मुझे थीटा नहीं पता, उसको ऐसे ही रहने दो। पी की जगह मैंने क्या लिखा, देखो थीटा के सामने पूरा बी डी, ठीक है, और बेस है ए बी, तो यहाँ पर आ जाएगा बी डी अपॉन में ए बी, ठीक है। तो टेन थीटा बराबर बी डी जो है वो कितना होगा, सेवन पॉइंट थ्री टू प्लस का टेन होगा, और ए बी मैंने अब भी निकाला है टेन रूट थ्री, तो यहाँ आ जाएगा मेरे पास टेन थीटा बराबर में सेवनटीन पॉइंट थ्री टू और टेन रूट थ्री। अगर आप ध्यान से देखो आपको क्वेश्चन में रूट थ्री की वैल्यू दे रखी है वन पॉइंट सेवन थ्री टू, तो वो वैल्यू आप यहाँ पर पुट कर दो।
वन पॉइंट सेवन थ्री टू, ठीक है। यहाँ से पॉइंट हटाया तो नीचे हंड्रेड आ जाएगा, यहाँ से पॉइंट हटाऊंगी तो ऊपर थाउजेंड आ जाएगा। दो जीरो से ये दो जीरो कट गई, finally one seven three two upon में टेन इंटू में यहाँ पर एक टेन भी है, वन सेवन थ्री टू बचा, ठीक है। इस टेन से टेन कट गया, इससे ये कट गया, तो मेरा यहाँ पर टेन थीटा कितना आ जाएगा, वो आ जाएगा वन। अब टेन थीटा वन कितने पे होता है, फोर्टी फाइव पे, है ना, तो यहाँ आ जाएगा टेन फोर्टी फाइव, वन की जगह लिख सकती हूँ, थीटा की वैल्यू आ गई फोर्टी फाइव, जो मुझे चाहिए थी वो निकल गई। क्लियर। चलिए फिफ्थ पे आ गए। A petrol tank is cylindrical from middle of height 24 centimeter and diameter 28 centimeter. Two cones of height 9 centimeter and diameter 28 centimeter are joined at end two ends. Find the volume of these petrol tank. देखो एक पेट्रोल टैंक है जो सिलेंड्रिकल शेप का है बीच में से, और उसके दोनों साइड पे क्या लगे हुए हैं, कोन लगे हुए हैं, ठीक है। डायमेंशंस आपको सबकी दे रखी है, उस पूरे पेट्रोल टैंक की वॉल्यूम आपको फाइंड करनी है। इसके लिए सबसे पहली बात आपको फिगर बनानी पड़ेगी। तो मैंने यहाँ पर क्या किया, एक सिलेंड्रिकल टैंक यहाँ पर शेप का बनाया, इसके दोनों साइड में मैंने कोन अटैच कर दिए। जैसा क्वेश्चन में बोला गया सिर्फ वैसा ही किया, उससे कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं किया है, ठीक है। डायमेंशंस कैसे दे रखी है, अगर मैं सिलेंडर की बात करूं तो सिलेंडर की डायमेंशंस मुझे दे रखी है यहाँ पर, एच मुझे यहाँ पर दे रखी है कितनी, 24 सेंटीमीटर दे रखी थी, डी मेरे पास था 28 सेंटीमीटर, तो आर मेरे पास कितना हो जाएगा 14 सेंटीमीटर। क्लियर है। और अगर मैं कोन की बात करूं तो कोन की डायमेंशंस कैसे दे रखी है, एच मुझे 9 सेंटीमीटर दे रखी है, डी सेम वही 28 है, इसका मतलब डी दोनों का सेम है, तो मैंने डी और आर दोनों सेम ही लिख दिए। पूरे की वॉल्यूम निकालनी है, तो पूरे की वॉल्यूम निकालोगे कैसे, अगर आप सिलेंडर के वॉल्यूम में कोन की वॉल्यूम्स प्लस कर दो तो आ जाएगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर करते हैं, तो वॉल्यूम ऑफ पेट्रोल टैंक कैसे निकालेंगे, सिलेंडर की वॉल्यूम होती है पाई आर स्क्वायर एच, और कोन की वॉल्यूम कितनी होती है वन बाई थ्री एच। आप यहाँ पर कैपिटल लीजिएगा क्योंकि हमने एच को कैपिटल माना है, ठीक है, one by three pi r square h. अब देखो दो कोन है इसलिए यहाँ पर इंटू टू कर दिया, ठीक है। पाई आर स्क्वायर कॉमन ले लिया क्योंकि दोनों में आर एक जैसा ही था इसलिए कॉमन लिया, ये एच ऐसी है। पाई की जगह ट्वेंटी टू बाई सेवन रखा, आर यहाँ पर देखो क्या है आपके पास फोर्टीन, तो फोर्टीन इंटू फोर्टीन रखा। एच आपके पास ट्वेंटी फोर है, टू बाई थ्री छोटे वाला एच आपके पास नाइन है, ठीक है। इसको इससे कट कर दिया तो थ्री आ जाएगा। अब देखो इसको इससे कट किया तो टू आ गया, तो ट्वेंटी टू इंटू में टू इंटू में फोर्टीन, यहाँ पर बचेगा ट्वेंटी फोर प्लस सिक्स आ जाएगा, ठीक है। ये हो गया फोर्टी फोर इंटू में फोर्टीन और इंटू में थर्टी हो गया। बस सबको मल्टीप्लाई कर दो, one eight four eight zero. Unit यहाँ से देखो सेंटीमीटर थी, सेंटीमीटर क्यूब आपका आंसर, क्योंकि वॉल्यूम निकालनी है।
क्लियर? चलिए नेक्स्ट करते हैं six. House A and house B are on the two opposite side of a street and in front of each other. The window of house A is 60 meter above the ground. The angle of elevation of top of house B from the window of house A is 60 degree and the angle of depression of the base of house B from the window is 45 degree. Find the height of house B. Figure आपको बनानी है, चैप्टर नंबर 9 का क्वेश्चन है। दो हाउस है, दोनों अपोजिट पे है, पहले वो बनाते हैं हम यहाँ पर देखो, तो ए और बी यहाँ बना दिए, ठीक है। जो इसकी विंडो है ना वो 60 मीटर है, तो यहाँ पर मैंने 60 मीटर लिख दिया, ये पूरा हाउस है, ठीक है। अब यहाँ से इसके टॉप से हाउस बी के टॉप पे एक एंगल ऑफ एलिवेशन बन रहा है, कितने, कितने डिग्री का बनना है, वो बनना है आपका 60 डिग्री का। और इसके ही टॉप से, विंडो के टॉप से हाउस बी के बॉटम पे भी एक एंगल ऑफ एलिवेशन बनना है, वो बनना है आपका 45 डिग्री का, एंगल ऑफ डिप्रेशन, सॉरी देख लो यहाँ पर है, एंगल ऑफ डिप्रेशन बनना है 45 डिग्री का। क्लियर है? तो ये भी 45 हो जाएगा अब आपके पास। इसको नाम दे देते हैं हम यहाँ पर सी डी, इसको नाम दे देते हैं, ई इसको नाम दे देते हैं। आपको क्या फाइंड करना है, आपको यहाँ फाइंड करना है बी ई, ये पूरा हाउस बी जो है उसकी जो हाइट है वो आपको फाइंड करनी है। तो फाइंड पहले यहाँ लिखते हैं, फाइंड में हमको क्या करना है, बी ई करना है। फिगर क्लियर हो गई, ये विंडो थी, यहाँ से एंगल ऑफ एलिवेशन और डिप्रेशन बनना था, बस वो बनाया है। सबसे पहली बात बात करते हैं इन ट्राइंगल ए बी सी की, जो नीचे ट्राइंगल बनना है ये वाला, इसमें मैंने टेन थीटा लगाया तो वही पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले से लगाएंगे तो पी अपॉन बी आएगा। थीटा की जगह मुझे 45 दे रखा है, देखो पी मेरे पास है ए सी, बी मेरे पास है ए बी, टेन फोर्टी फाइव मतलब 1 हो जाएगा। ए सी मुझे 60 पता है, ए बी नहीं पता, तो यहाँ से मेरा ए बी निकल जाएगा 60 मीटर। क्लियर है? अब बात करते हैं ऊपर वाले ट्राइंगल की, इस वाले। देखो एक चीज़ और देखो, ये वाली भी तो 60 होगी क्योंकि ए सी 60 है, ठीक है। तो अगर मैंने ई डी निकाल ली तो दोनों को जोड़ दूंगी तो आ जाएगा मेरा बी ई। तो अब ई डी निकालने के लिए बात करते हैं हम कौन से ट्राइंगल की, ई सी डी की। तो इन ट्राइंगल ई सी डी दोबारा से टेन थीटा लगाया तो वो मेरा होता है पी अपॉन में बी। इस बार थीटा मुझे पता है 60 डिग्री है, लेकिन मुझे यहाँ पी नहीं पता, वो मुझे फाइंड करना है ई डी, ठीक है। और बी जो है वो मेरे पास कितना है, सी डी है। टेन सिक्सटी मेरे पास रूट थ्री होता है, ई डी मुझे नहीं पता। अब देखो जितना मेरा ए बी है उतना ही मेरा सी डी होगा, बेस तो सेम ही होंगे, तो वो आ जाएगा 60 मीटर, तो 60 आ गया। ई डी मेरा यहाँ से निकल गया 60 रूट थ्री मीटर। क्लियर? मुझे फाइंड क्या करना है, मुझे फाइंड करना है बी ई। तो बी ई दो पार्ट्स में बटा हुआ है, किन किन में, एक तो ई डी में और एक डी बी में। तो ई डी मैंने अभी निकाला 60 रूट थ्री, डी बी मुझे पहले से पता था 60 है, कॉमन ले लिया, यहाँ पर आ गया root three plus one metre. ये मेरा answer house of house B की हाइट आ गई।
क्लियर? एक लास्ट क्वेश्चन आ गया, question number 7। Three cubes of volume 64 centimeter cube are joined as shown in the figure. Find the total surface area. आपसे कह रहे हैं तीन क्यूब है जो आपने एक साथ जोड़ दिए, जिनकी वॉल्यूम दे रखी है 64 है आपके पास, ठीक है। आप इसका टोटल सरफेस एरिया बताओ। सबसे पहली बात तो वॉल्यूम दे रखी है तो मुझे इसकी साइड चाहिएगी। तो देखो वॉल्यूम ऑफ क्यूब आपके पास होता क्या है, वो होता है आपके पास ए क्यूब। वॉल्यूम मुझे 64 पता है तो यहाँ ए क्यूब लिख दिया। 64 4 का क्यूब होता है, क्यूब से क्यूब कट गया, ए मेरा आ गया यहाँ पर 4 सेंटीमीटर, साइड निकल गई। अब अगर हम टी एस से देखें, total surface area of figure देखें तो ध्यान से देखो, एक क्यूब में कितने फेसेस होते हैं, 6 होते हैं, होते हैं ना 6। टोटल 3 क्यूब है, तो यहाँ पर देखो पहले समझो इसको फिर इसको करेंगे। टोटल 3 क्यूब है तो टोटल 18 फेस होंगे होंगे। अब देखो ये दोनों फेस तो आपस में जुड़ गए हैं इन दोनों के, तो दो फेस तो यहाँ कम हो गए, तो माइनस टू कर दो तो बचा 16। ऐसी दो फेसेस यहाँ पर जुड़ गए हैं आपस में, तो ये दो फेसेस कम हो जाएंगे, एक के ऊपर एक रखा हुआ है ना ये, तो दो और कम कर दो तो अब कितना हो जाएगा, 14 हो जाएगा। इसका मतलब अब टोटल आपके पास 14 फेसेस है जिसका एरिया निकालना है। तो टी एस से क्या होता है आपके पास जितने फेसेस होते हैं वो और मल्टीप्लाई में साइड का स्क्वायर, तो 14 फेसेस है इंटू ए स्क्वायर, तो 14 ए कितना निकला 4, तो 4 इंटू 4 इंटू क्या मेरा 224 सेंटीमीटर स्क्वायर मेरा टी एस से आ गया। क्लियर? तो ये थी आपके पास आज की वर्कशीट। कहीं पर भी डाउट हो आप कमेंट करके पूछ लीजिएगा। वर्कशीट इजी है, समझने के बाद खुद सॉल्व करने की कोशिश कीजिएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.